ये 23, क्यारा 20 पत्तों पर क्रमांक एक से 20 तक लिखा हुगा है, एक थैले में से ये पत्ते रखे गए हैं, थैले से याद रिच्छा एक पत्ता निकाला जाता है, पत्ते पर निम्लिकित में से होने की प्राइक्ता निकालनी है, चलिए देखते हैं, पत्ते पर क्या लिखा है एक से लेके 20 तक, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, लो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठारा, उन्नीस, बीस, ये एक से लेके 20 तक इस पर लिखा गया है, ठीक है, यानिकि कुल संभावित परिणाव, क्यारा, कुल संभावित परिणाव, आपके कितने हो जाएंगे, 20 हो जाएंगे, पहला कॉस्चन, रूड संख्याूनिक परिख़ाई, तो पहले फृर्मूला लिख लो, किसी घटना a की परिखता होती है, घटना, एके अनुकूल, फर्मूला आतको बार बहे लिख़ाई, प पटा में कुल-संभावित परिनाव में और उससंभावित परिनाव में और अपने तीन और एक दो गया तीन चार पांच, छे, साथ, आठ, यह हो जागी, आठ बट्टा बीस, चार से कटेंगे दो बार में, और चार से कटेंगे पांच बार में, दू बट्टा पांच, दूसरा निकाला है भाज संख्या, तो भाज संख्या की बात करेंगे, भाज संख्या की बात करेंगे, तो टोटल भाज संख्या 11 हो जाएंगे इसमें और बटा में पूस अपको किसार 11 कैसे देखो इन आठो को छोड़ा आठो को छोड़ा और एक को भी छोड़ना होगा एक बीभाज संख्या नहीं है तो बच्चाएंगे आपके 11 गिनके देख सकते हैं 11 बटा में तीसरा निकालना है तीन से विभाज संख्या उसकी प्राइट थीन से भागने में वाली कौन कौन सी संख्या होते से एग दो तीन चार पाँच छे चे बटा में बीस कर देते हैं कर जाएगा ना ये तीन और यह जाएगा 10 तीन बट्टा 10 चार नमबर 5 से बिभाज संख्या 5 से बिभाज तो 5 से बिभाज कौन-कौन होने वाली हो जाएगी 5 से भाग लगने वाला होगा 5, 10, 15 और 20 चार बट्टा में 20 यहनए कि 1 बट्टा 5 इसकी प्रैक्टा क्या हो जाएगी एक बटा पार चलते अगले कोशन पे